आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 6th hindi Manjari book का पाठ 16 कौन बनेगा निंगथऊ के प्रश्न अभ्यास। तो चलिए प्रश्न अभ्यास शुरू करते हैं।
कुछ करने को।
कुछ करने को, इसमें दिए गए प्रश्नों को विद्यार्थी को स्वयं करना है। अब आते हैं विचार और कल्पना पे। इसका प्रश्न एक, भारतीय संस्कृति में पेड़ पौधों को बहुत महत्व क्यों दिया गया है, पता करें। तो इसका उत्तर है, पेड़ पौधे परोपकारी होते हैं। उनसे हमें शुद्ध हवा, फल, फूल, लकड़ियाँ, औषधि आदि तमाम चीज़ें मिलती हैं। भारत के लोग शुरू से ही इन पेड़ पौधों और जंगलों का महत्व समझते थे। इसी कारण उनके संरक्षण हेतु यानी उनकी रक्षा करने हेतु उन्हें धर्म से जोड़ दिया गया। भारतीय संस्कृति में पेड़ पौधों की बहुउपयोगिता को देखते हुए उन्हें इतना महत्व दिया गया है। प्रश्न दो, इसे विद्यार्थी को स्वयं करना है। अब आते हैं प्रश्न तीन पर। इस कहानी में निंगथऊ यानी राजा के चुनाव के बारे में बताया गया है। बताइए आपके यहाँ किन-किन का चुनाव किया जाता है? तो इसका उत्तर है, हमारे यहाँ प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री सहित विभिन्न मंत्रियों और मुखिया आदि का चुनाव होता है। ख, चुनाव किन-किन तरीकों से किया जाता है? तो इसका उत्तर है, चुनाव मतदान के द्वारा किया जाता है। ग, हमें किस प्रकार के व्यक्ति का चुनाव करना चाहिए? तो इसका उत्तर है, हमें ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ और कर्मनिष्ठ व्यक्ति का चुनाव करना चाहिए। विचार और कल्पना का प्रश्न चार, आप क्या-क्या करोगे कि पशु पक्षी आपसे प्यार करने लगें, आपके आसपास हरियाली फैल जाए? तो इसे आपको अपने शब्दों में बताना है, लेकिन संकेत के तौर पर मैं आपको बता दूं कि पशु पक्षी या इंसान सब प्यार के भूखे होते हैं। अगर आप चिड़िया को दाना डालते हैं, पानी पिलाते हैं, पशुओं को भोजन कराते हैं, तो उन्हें आपसे लगाव हो जाता है। और अपने आसपास आपको हरियाली करनी है तो सबसे पहले अपने घर में, अपने घर के आसपास पेड़ पौधे लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएं और वृक्षों का संरक्षण करें। इससे आपके घर के आसपास हरियाली ही हरियाली दिखाई पड़ेगी। लोक कथा से इसका प्रश्न एक, सभी बच्चों के नाम क्रमशः थे, यानी यहाँ पे हमें बच्चों के नाम बताने हैं। तो इसका उत्तर था घ, सना जाओबा, सना याइमा, सना तोम्बा और सना तोम्बी। प्रश्न दो, जब निंगथऊ और लेइमा तुंगी का चुनाव कर रहे थे उस समय सना तोम्बा की आयु क्या थी? तो उसकी आयु थी पाँच वर्ष।
प्रश्न तीन, किस राजकुमार ने तुंगी निंगथऊ बनने के लिए क्या-क्या काम किए? तो यहाँ पर राजकुमारों के नाम और उनके किए गए कार्य दिए हैं, हमें मिलान करके बताना है। पहले राजकुमार का नाम है सना जाओबा, तो उसने पेड़ को भेद कर उसे अंदर से निकाला। सनाइमा पेड़ के ऊपर से छलांग लगाई और सना तोम्बा ने पेड़ को उखाड़ा। प्रश्न चार, सना तोम्बी को अगली लेइमा घोषित किया गया। तो इसका उत्तर है उपयुक्त ख और ग दोनों। प्रश्न पाँच, निंगथौ को किसने याद दिलाया कि खोगनंग में भी जान होती है? तो इसका उत्तर है ख, सनातोम्बी ने। प्रश्न छः, खोगनंग में भी जान है, सनातोम्बी ने ऐसा क्यों कहा? तो इसका उत्तर है खोगनंग एक विशाल पेड़ था जिस पर बहुत से पक्षियों का बसेरा था, यानी उस पर बहुत सारी चिड़ियां रहती थीं। सनातोम्बी के भाइयों ने अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने में उस विशाल पेड़ को जमीन से उखाड़ दिया। सनातोम्बी को पेड़ की दुर्दशा देखकर बहुत दुख था, उसको बहुत दुख हुआ, जिसके कारण उसने ऐसा कहा कि खोगनंग में भी जान है। प्रश्न सात, कहानी में कौन सी बात आपको सबसे अच्छी लगी और क्यों? तो इसका उत्तर है, कहानी में सनातोम्बी का पेड़ खोगनंग के लिए उदास होना और निंगथौ द्वारा उसकी उस तकलीफ को समझते हुए उसे अगली लेइमा घोषित करना मुझे सबसे अच्छी बात लगी, क्योंकि इससे यह स्पष्ट होता है कि निंगथौ एक उदार और प्रजावत्सल शासक था, यानी जो प्रजा की भलाई के लिए सोचे, जो दिल से उदार हो। उसने राज्य को दोबारा अपने जैसी एक शासिका प्रदान की। भाषा की बात का प्रश्न एक। भाषा की बात का प्रश्न एक, तुंगी, थौरू, खोगनंग शब्दों को खोजकर उनकी हिंदी अर्थ लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, तुंगी कहते हैं युवराज को, थाउरो कहते हैं शाबाश, शाबाशी देना, खोगनंग कहते हैं बरगद के पेड़ को। प्रश्न दो, दो वाक्यों की रचना आप भी कीजिए जिसमें एक ही क्रियापद से दोनों वाक्यों का अर्थ स्पष्ट हो रहा हो। तो इसका उत्तर है, हमें दूसरों का भला करना चाहिए, सिर्फ मनुष्यों का नहीं, पशुओं और पक्षियों सहित सभी जीवों का भी।
ख, तुम्हें सबसे हिल मिल कर रहना चाहिए, सिर्फ़ अपनों से नहीं, परायों से भी। तो यहाँ पर दो वाक्यों की रचना की गई है, जिसमें एक ही क्रियापद से दोनों वाक्यों का अर्थ स्पष्ट हो रहा है। प्रश्न तीन, ये अंतिम प्रश्न है, लेकिन इसको पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको आने वाले सभी नए वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। और आपको इस किताब से जुड़े हुए बाकी वीडियोस की भी Playlist link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न तीन, इस कहानी में आए हुए मुहावरों को छांटकर इनको अपने वाक्यों में प्रयोग करिए। तो यहाँ पे प्रयोग करके दिया हुआ है। पहला है सिर चूमना यानी प्यार करना, इसका वाक्य प्रयोग होगा सिर चूमने से प्यार पकड़ प्रकट होता है, यानी आप कभी किसी के सिर पे प्यार करते हैं तो प्रतीत होता है कि आप किससे कितना प्यार करते हैं। हक्का बक्का रह जाना यानी आश्चर्यचकित होना या अचरज में होना, तो इसका वाक्य प्रयोग होगा राजा की घोषणा सुनकर सब मंत्री हक्के बक्के रह गए। अगला है पलक झपकते ही कार्य करना यानी बहुत जल्दी अतिशीघ्र कार्य करना। वाक्य प्रयोग, उसने पलक झपकते ही दौड़ जीत ली। तो ये तो हो गया ये पाठ। आपको कैसा लगा या आपके क्या सुझाव हैं ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर बताएं, जिससे कि मैं अपने वीडियोस को और अच्छे से बना के आपको दे सकूं।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।